Hello students, good afternoon to all of you, students हमने देखो left open curve और right open curve के बारे में पहले recognition कर चुकिया है ना, हमने right open curve को कैसे trace करते हैं ये भी सीखा था है ना, हम dot to dot join किया था ना इसको, देखो मैं आपको इक बर फिर से दिखा देती हूँ, ये था हमारा right open curve जिसमें हमने इसको tick भी किया था, है ना, और ये था हमारा left open curve जिसको हमने टिक किया था है ना और हमने एक और चीज एक्जामपल लेके डिस्कस की थी कि अगर हम अपने left hand को open करते हैं तो वो right open curve बनता है अगर हम अपने right hand को open करते हैं तो वो left open curve बनता है ना तो आज मैं आपको बताऊंगी how to trace the left open curve ठीक है आज हम left curve के बारे में सीखेंगे कि उसको कैसे trace करते हैं देखो मैं trace करके दिखाती हूं आपको आपको वैसे ही दीरे दीरे ऊपर से नीचे की तरफ dot to dot join करना है ठीक है next पताती हूं आपको देखो आपको ऐसे यह राम से dot to dot join करते जाना है ऐसे ठीक है बच्चो आपको ऐसे यह उपर से नीचे trace करना है इसको dot to dot और parents आप बच्चो से उनके favorite food items के बारे में भी पूछें और उनकी favorite toys कौन से होते हैं उनसे भी पूछें उनके favorite toys के बारे में और उनके favorite food items के बारे में ठीक है बच्चो आप इसकी practice करना कि हम कैसे left open curve को trace करते हैं ठीक है बच्चो थेंक यू बाबाई